हम लोग मेडिकल कॉलेज समस्री पूर जिला में खुले इसके लिए दस साल से विधान सभा से लेकर भी भिन जगों पर संघर सम्रोंगा ने किया और आज मेडिकल कॉलेज जब खुलने का फैसला हो गया तो जिला मुख्याले में जमीन 15 एकर की जमीन है जिसमें सारी पड़क क्यों यहां से 30 किलो मीटर दूर देहात में खोला जा रहा है इसका जवाब हम लोग माननी है मुख मंत्री जी से स्वास मंत्री जी से और विज्ञान अनप्राधेकी की जो विभाग है साइंस और टेक्मोलोजी डिपार्टमेंट उससे करना चाहते हैं क्योंकि यहां पर ज पर अस्पताल के बगल में होना चाहिए था तो आखिर किस निता के दबाव में आकर के इतने बड़े धन रासी का जो जनता की धन है उसका दुरुक्योग किया जा रहा है इस मेडिकल कॉलेज से जिला से आधे से अधीक आबादी लाभानवीत नहीं हो पाएगा इसलिए हम लोगोंने पत्र भी लिखा मुखमंत्री जी से कई मुलाकात किया हम लोगोंने स्वास्ट मंत्री से मिलके मुलाकात किया सदन में उठाया कि जिला मुख्याले में जमीन उपलब्ध है हाउसिंग जमीन देने को तैयार है जब किसी तरह की कोई बाधा नहीं है तो आखिर कि किसी एक नेता को खुश करने के लिए किसी एक नेता के दबाव में 45 लाग जंता के साथ सोतेला वेवार नहीं करे मानिय मुख मंत्री जी नहीं करे स्वास्त मंत्री मंगल पांडे जी और यहां के अस्थानिय नेताओं से मेरा प्रस्त है जो राजसवा सांसद हैं चाहे लोग श्रीफ समस्तिपूर की जनता से वोट चाहिए एक नेता भाड़ी पड़ गया इतने इतने नेताओं पर आखिर इन लोग तमाम नेताओं को जवाब देना पड़ेगा कि समस्तिपूर में जमिन रहने के बावजूर्द क्यों मेडिकल कॉलेज यहां नहीं खुलवा है का यह सत्यागरा का करम है जो गादे जी का का सिध्धान था के सत्य का प्रेम से आगरा करना उसी को हम लोग कर रहे हैं आगे इस मामले को विधान सभा में ले जाएंगे उना वुक्षमंत्री जी से हम लोग 15-20 दिन के अंदर मिलेंगे जब सदन चालू होगा उना उनसे आग पर तरीके से सरकार को बाद करेंगे और समझाने का कोशिस लेकिन और बीजेपी के कई नेता जो है आरोप लगा रहे हैं कि विकास बिरोधी हैं वह अनावस्त्राइब से इस तरह की बाते कर रहा है नहीं यहीं तो सवाल कर रहा हूं जिला मुख्याले में जमीन रहने के ब पलब्द है और जमीन देने वाला तयार है जिसका सारा कागजात हम लोगों के पास है सहमती दे चुका है देने के लिए आप हजार पंद्रा सो करो रुपिया आप इंजिरिंग कॉलेज और मेडिकल कॉलेज पे खर्ट कर रहे हैं लेकिन दो पैसा जमीन के इराशी अगर मा जाकर के जबकि जिला मुख्याले में जमीन उपलब्द है हमारी लड़ाई प्रिंडिकल कॉलेज के विरोध में नहीं है जगा आपने जनता के सुविधा जनक जगा का आप नहीं चियन किया आप किसी एक नेता के परभाव में आकर के आप दिहात में ले जा रहे हम लोग उसका बिरोध कर रहे हैं उसका सत्यागरह के माध्यम से मांग कर रहे हैं